नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे Daily छत्तीसगढ करेंट अफेयर्स के वीकली रिवीजन में। आज हम 1 से 8 अक्टूबर के करंट अफेयर्स का रिवीजन करेंगे। वीडियो की PDF प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ इसी तरह की करंट अफेयर वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। Multi dimension poverty score MPI score के अनुसार राज्य में कितने लाख लोग गरीबी रेखा से ऊपर हुए हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी 40 लाख लोग ऊपर हुए हैं। एसडीजी गोल वन नो पॉवर्टी से संबंधित इंडिकेटर के उपलब्ध हुए डाटा के आधार पर यह स्पष्ट हुआ है कि इस गोल को आंकलित करने वाले संकेतक मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी स्कोर के अनुसार राज्य में 40 लाख लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर हुए हैं, जिसमें राज्य की प्रमुख योजनाएं राजीव गांधी किसान न्याय योजना, गोधन न्याय योजना, नरवा घुरवा बारी बाड़ी योजना, मुख्यमंत्री हाट बाजार योजना, शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना, अन्य तरह की योजनाओं का जो है ना महत्वपूर्ण योगदान रहा है। एमपीआई स्कोर मूल्यतः 12 संकेतकों का इंडेक्स है जो कि पोषण, स्वास्थ्य, जीवन स्तर, शिक्षा एवं वित्तीय समावेश से संबंधित है। एसडीजी गोल 5 लैंगिक समानता के अंतर्गत राज्य ने उल्लेखनीय प्रदर्शन कर पूरे देश में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। राज्य योजना आयोग के उपाध्यक्ष श्री अजय सिंह द्वारा जानकारी दी गई कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सतत विकास को सुनिश्चित करने 17 एसडीजी लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। इन सतत विकास लक्ष्य के उद्देश्यों की पूर्ति वर्ष 2030 तक करने के लिए देश तथा राज्य प्रतिबद्ध हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ का पहला रेन वाटर हार्वेस्टिंग पार्क कहां बन रहा है? इसका सही उत्तर ऑप्शन है आरंग में बन रहा है। छत्तीसगढ का पहला rain water harvesting park Arang नगर में कलई रोड के किनारे बन रहा है। इसकी लागत करीब 18 करोड़ रुपए अनुमानित है, जहां 11 एकड़ के क्षेत्रफल में म्यूजिक फाउंटेन, 5D theatre, खेल मैदान आदि का निर्माण किया जा रहा है, जिससे पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ लोक सेवा आयोग के कार्यकारी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन है डॉक्टर प्रवीण वर्मा को नियुक्त किया गया है। छत्तीसगढ लोक सेवा आयोग के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर प्रवीण वर्मा को एवं सदस्य के पद पर श्री संत कुमार नेताम को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ का राजघाट किसे कहते हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जगदलपुर को कहते हैं। छत्तीसगढ का राजघाट जगदलपुर है, जहां महात्मा गांधी की 10 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित है। वर्ष 1948 में महात्मा गांधी की शहादत के बाद उनकी चिता की राख कलशों में भरकर लोगों के दर्शनार्थ देश के विभिन्न हिस्सों में भिजवाया गया था। ऐसा ही एक भस्म 74 साल पहले बस्तर जिला मुख्यालय के जगदलपुर लाया गया था। यह कलश गोल बाजार में वर्ष 1948 से जमीन में गड़ा हुआ है। लोग इसे बस्तर का राजघाट कहते हैं। अब इस ऐतिहासिक महत्व को नई पहचान देने ही जिला प्रशासन ने महात्मा गांधी की 10 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित करवाई है।
अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में 2015 से 2018 की तुलना में 2019 से अब तक महिला अपराधों में कितने फीसदी की कमी आई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 40 फीसदी की कमी आई है। छत्तीसगढ में वर्ष 2015 से 2018 की तुलना में वर्ष 2019 से अब तक महिला के अपराधों में 40 फीसदी की कमी आई है। महिला अपराध पर अंकुश लगाने के लिए राज्य ने चार जिलों में अलग से महिला थाना की स्थापना की है, जबकि 455 पुलिस थानों और चौकियों में महिला सेल का संचालन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में वर्ष 2018 से लेकर वर्ष 2022 तक नक्सल वारदातों में कितने फीसदी की कमी आई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, बावन फीसदी की कमी आई है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की अगुवाई में छत्तीसगढ पुलिस को विशेष संबल मिला है। इसी का नतीजा है कि वर्ष 2018 से लेकर वर्ष 2022 तक नक्सल वारदातों में बावन फीसदी की कमी आई है। नक्सल क्षेत्रों में सबसे बड़ी समस्या शिक्षा की थी। नक्सली हिंसा के कारण बंद पड़े 314 स्कूलों का मुख्यमंत्री की दृढ़ इच्छा शक्ति से फिर से संचालन शुरू किया गया है। इसके साथ ही पांच सौ नवासी गांव भी नक्सल मुक्त हो चुके हैं। अगला प्रश्न है, 4 अक्टूबर को छत्तीसगढ के कितने चयनित विकास खंडों में बनने वाले जैतखाम का शिलान्यास होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, बयासी विकास खंडों में जैतखाम का शिलान्यास होगा। रायगढ़ के कोडार तराई में आगामी 4 अक्टूबर 2023 को भरोसे का सम्मेलन कार्यक्रम आयोजित होने जा रहा है, जिसमें नेता प्रतिपक्ष राज्यसभा सांसद श्री मल्लिकार्जुन खड़गे व मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल शामिल होंगे। इस अवसर पर छत्तीसगढ के बयासी चयनित विकास खंडों में बनने वाले जैतखाम का शिलान्यास किया जाएगा और इसका शिलान्यास जो है ना मल्लिकार्जुन खड़गे और मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने संयुक्त रूप से किया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में कितने जनजाति समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 12 जनजाति समुदाय को शामिल किया गया है। 14 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने छत्तीसगढ के 12 जाति समुदायों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की स्वीकृति प्रदान की है। छत्तीसगढ के मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने 11 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी को पत्र भेजकर छत्तीसगढ की 12 जनजातियों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का आग्रह किया था। अब ये टॉपिक क्यों है, चर्चा में क्यों है? क्योंकि क्या हुआ है कि प्रदेश के जिन 12 जनजातियों को मात्रात्मक त्रुटि के कारण प्रमाण पत्र नहीं मिल रहे थे, इन समुदायों को जाति प्रमाण पत्र बनने के बाद शासकीय सेवाओं में नौकरी मिली है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में गोबर से प्राकृतिक पेंट बनाने के लिए गौठानों में कितनी यूनिट स्थापित की जा चुकी हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, तिरपन यूनिट स्थापित की जा चुकी है।
तो अक्टूबर 2023 की स्थिति में वर्तमान में गोबर से प्राकृतिक पेंट बनाने के लिए गौठानों में तिरपन यूनिटें स्थापित की जा चुकी है, जिसमें से इक्यावन यूनिटों में गोबर से प्राकृतिक पेंट का उत्पादन किया जा रहा है। गौठानों में औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए 300 रूरल इंडस्ट्रियल पार्क स्थापित किए गए हैं और गौठानों से अठारह महिला स्व सहायता समूह जुड़े हैं, जिनकी सदस्य संख्या दो लाख सोलह हजार चार सौ बहत्तर है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ का पहला पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग केंद्र का शुभारंभ कहां किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, Raipur में किया गया है। छत्तीसगढ के परिवहन मंत्री श्री मोहम्मद अकबर ने गुरुवार को Raipur जिले के अंतर्गत ग्राम धनेली में स्क्रैपिंग सेंटर का उद्घाटन किया है। छत्तीसगढ का यह पहला स्क्रैपिंग सेंटर खोला गया है। इस सेंटर का संचालन मेटल कॉरपोरेशन ऑफ india के द्वारा किया जाएगा। गौरतलब है कि शासकीय विभाग के 15 वर्ष से पुरानी सभी गाड़ियों को आवश्यक रूप से स्क्रैप करने का निर्णय लिया जा चुका है। परिवहन मंत्री श्री अकबर ने बताया है कि पंजीकृत स्क्रैपिंग सेंटर से गाड़ी को स्क्रैप करवाने के बाद नई गाड़ी खरीदने के लिए टैक्स में 25% छूट का लाभ दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां से एक प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ के पहले स्क्रैपिंग सेंटर का उद्घाटन किसने किया है, तो ध्यान रखिएगा श्री मोहम्मद अकबर जी ने किया है। अगला प्रश्न है, कृषि श्रमिकों के लिए निर्धारित न्यूनतम वेतन मूल्य में अकुशल कृषि श्रमिकों के लिए प्रति माह कितने रुपए की वृद्धि हुई है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी 140 रुपए की वृद्धि हुई है। श्रमायुक्त छत्तीसगढ द्वारा लेबर ब्यूरो शिमला द्वारा जारी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक और परिवर्तनशील महंगाई भत्ते के आधार पर विभिन्न अनुसूचित नियोजनों के कार्यरत श्रमिकों के लिए 1 अक्टूबर 2023 से 31 मार्च 2024 के लिए न्यूनतम वेतन दरें निर्धारित की गई हैं। यह दरें 45 अनुसूचित नियोजनों, कृषि नियोजन, अगरबत्ती नियोजन तथा तंबाकू विनिर्माण के लिए प्रतिदिन और प्रतिमाह श्रमिकों के लिए न्यूनतम वेतन मान की नई दरें निर्धारित की गई है। कृषि श्रमिकों के लिए निर्धारित न्यूनतम वेतन मूल्य अकुशल कृषि श्रमिकों के लिए प्रति माह 140 रुपए की वृद्धि हुई है। श्रमायुक्त ने बताया है कि 1 अक्टूबर से यह प्रभावशील होगा। अब श्रमिकों के लिए जो न्यूनतम वेतन दरें निर्धारित की गई है ना, उसको हम एक टेबल के रूप में पढ़ेंगे। अगर आपको इसको थ्योरी के रूप में पढ़ना है तो यहाँ भी दिया हुआ है। जोन अ में उच्च कुशल मजदूरों का वेतनमान बारह हजार आठ सौ तीस रुपए है, कुशल मजदूरों का वेतनमान बारह हजार पचास रुपए है, अर्ध कुशल मजदूरों का वेतनमान ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए, वहीं अकुशल श्रमिक का वेतनमान दस हजार छह सौ बीस रुपए है। जोन ब के लिए उच्च कुशल मजदूरों में बारह हजार पांच सौ सत्तर रुपए, कुशल मजदूरों के लिए ग्यारह हजार सात सौ नब्बे रुपए, अर्ध कुशल मजदूरों का वेतनमान ग्यारह हजार दस रुपए और साथ ही साथ अकुशल श्रमिक का वेतनमान दस हजार तीन सौ साठ रुपए है निर्धारित किए गई हैं।
जोन स में उच्च कुशल के लिए बारह हजार तीन सौ दस रुपए, कुशल मजदूरों का वेतनमान ग्यारह हजार पांच सौ तीस रुपए, अर्ध कुशल के लिए दस हजार सात सौ पचास रुपए और अकुशल के लिए दस हजार सौ रुपए वेतनमान निर्धारित की गई है। और जो वेतनमान है ना, ये प्रति माह के लिए, ठीक है, ये वेतनमान जो है ना प्रति माह के हिसाब से निर्धारित की गई है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने छत्तीसगढ के कितने व्यक्तियों को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार 2020-21 प्रदान किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दो व्यक्तियों को प्रदान किया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में वर्ष 2020-21 के लिए राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार या एनएसएस पुरस्कार प्रदान किए हैं। समाज सेवाओं में योगदान के लिए बावन व्यक्तियों को ये पुरस्कार राष्ट्रीय स्तर पर प्रदान किए गए हैं। इस अवसर पर वर्ष 2020-21 के लिए छत्तीसगढ के Bhilai की स्वयंसेवक कुमुदिनी साव और रायगढ़ की अलीसा अंसारी को भी राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार से सम्मानित किया है। शिक्षा, समाज सेवा और छोटी बच्चियों को आत्मरक्षा के गुण सिखाने के लिए Durg जिले की कुमुदिनी सावल को राष्ट्रीय सेवा पुरस्कार से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सम्मानित किया है। वहीं साथ ही साथ Bilaspur शहर के सीएमडी कॉलेज की छात्रा अलीसा अंसारी को पर्यावरण और मानव सेवा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया है। अगला प्रश्न है, स्वच्छता के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले बेमेतरा जिले के कितने ग्राम पंचायतों को सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, तेरह ग्राम पंचायतों को सम्मानित किया गया है। बेमेतरा जिले में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2023 के अंतर्गत उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले तेरह ग्राम पंचायतों को पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री श्री रविंद्र चौबे ने मेमेंटो प्रदान कर सम्मानित किया है। ज्ञात हो कि ग्राम पंचायत किरकी को उत्कृष्ट ग्राम पंचायतों की श्रेणी में राज्य स्तर पर 25 सितंबर 2023 को सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ के किस जिले को नेक्सस ऑफ गुड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, दंतेवाड़ा को सम्मानित किया गया है। दंतेवाड़ा जिला प्रशासन की पहल निदान शिविर को प्रतिष्ठित नेक्सस ऑफ गुड पुरस्कार से दिल्ली में सम्मानित किया गया है। दंतेवाड़ा में अगस्त 2022 से प्रोएक्टिव गवर्नेंस के लिए निदान शिविर का संचालन शुरू हुआ। इसका उद्देश्य गांवों में राजस्व विवाद समाधान और स्कूल के छात्रों को उनकी जाति प्रमाण पत्र प्रदान करना था। इस पहल के तहत वित्तीय वर्ष 2022-23 के अंत तक 50 गांव राजस्व विवाद मुक्त श्रेणी में आए हैं और 22,000 से अधिक छात्रों को जाति प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, Major Dhyanchand cup all India women's hockey tournament 2023 में छत्तीसगढ के किस जिले की टीम ने फाइनल जीता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, Bilaspur जिले की टीम ने फाइनल जीता है।
महाराष्ट्र के अमरावती में आयोजित इस टूर्नामेंट में छत्तीसगढ की टीम शुरुआत से ही बेहतर प्रदर्शन कर फाइनल में पहुँची थी। Major Dhyanchand cup all India women's hockey tournament 2023 में छत्तीसगढ की टीम स्वर्गीय बी आर यादव राज्य खेल अकादमी छत्तीसगढ बहरतरे Bilaspur ने आज एक रोमांचक मुकाबले में साई मुंबई को पराजित कर फाइनल मुकाबला जीत लिया है। अगला प्रश्न है, तेईसवीं राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता में बस्तर संभाग को कौन सा पदक मिला है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी कांस्य पदक मिला है। School games federation of India के तत्वाधान में अंडर 14 सॉफ्टबॉल बालक एवं बालिका राज्य स्तरीय खेलकूद का आयोजन 27 से 29 सितंबर तक राजनांदगांव जिलों में किया गया। तेईसवीं राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता में बस्तर संभाग की सॉफ्टबॉल बालिका टीम ने कांस्य पदक प्राप्त किया, जहाँ टीम में बीजापुर की आठ बालिकाएँ शामिल थी। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में स्वामी आत्मानंद कोचिंग योजना का शुभारंभ कब किया जाएगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी 3 अक्टूबर 2023 को किया गया है। स्वामी आत्मानंद कोचिंग योजना का शुभारंभ 3 अक्टूबर 2023 को किया गया है, जिसके शुभारंभकर्ता मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी थे। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा इंजीनियरिंग एवं मेडिकल के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए स्कूल शिक्षा विभाग की नवाचारी स्वामी आत्मानंद कोचिंग योजना 3 अक्टूबर 2023 को अपने निवास कार्यालय से ऑनलाइन शुभारंभ किया जाएगा। छत्तीसगढ के 146 विकासखंड मुख्यालयों तथा चार शहर Raipur, Durg, Bilaspur एवं कोरबा सहित कुल 150 कोचिंग सेंटर के माध्यम से राष्ट्रीय प्रवेश परीक्षा प्री मेडिकल, नीट तथा प्री इंजीनियरिंग आईआईटी की बेहतर रूप से तैयारी हेतु ऑनलाइन कोचिंग प्रदान की जाएगी। मुख्यमंत्री श्री बघेल और स्कूल शिक्षा मंत्री श्री रविंद्र चौबे के समक्ष स्वामी आत्मानंद कोचिंग योजना संचालन के लिए स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत समग्र शिक्षा, छत्तीसगढ पाठ्य पुस्तक निगम एवं Allen career coaching institute private limited के मध्य एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने बड़ी घोषणा करते हुए यह भी कहा है कि छत्तीसगढ के हर विकासखंड में शीघ्र ही पीएससी और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए ऑनलाइन कोचिंग सेंटर खुलेंगे। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ कुक्कुट पालन प्रोत्साहन योजना के लिए आकस्मिकता निधि से कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है? इसका सही उत्तर ऑप्शन है एक करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की घोषणा के परिपालन में पशुधन विकास विभाग मंत्रालय द्वारा छत्तीसगढ में कुक्कुट पालन को प्रोत्साहित करने, रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर सृजित किए जाने के उद्देश्य से छत्तीसगढ कुक्कुट पालन प्रोत्साहन योजना प्रारंभ किए जाने का आदेश जारी कर दिया गया है। इस योजना के क्रियान्वयन के लिए फिलहाल विभाग द्वारा आकस्मिकता निधि से एक करोड़ रुपए अग्रिम रूप से स्वीकृत किए हैं। छत्तीसगढ कुक्कुट पालन प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत कुक्कुट पालकों को क्षेत्रवार एवं वर्गवार इकाई लागत के अनुसार स्थायी पूंजी निवेश पर 25 प्रतिशत से लेकर 40 प्रतिशत तक अनुदान दिए जाने का प्रावधान किया गया है और प्रति इकाई में कुक्कुट की संख्या 1000 निर्धारित है।
अ श्रेणी के तहत राज्य के विकसित एवं विकासशील विकासखंडों को शामिल किया गया है, जबकि ब श्रेणी के क्षेत्र में पिछड़े विकासखंड शामिल है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, प्रति इकाई कुक्कुट की संख्या कितनी होगी? 1000 निर्धारित की गई है, ठीक है। इस योजना के तहत कुक्कुट पालकों, कुक्कुट पालक समूहों को भी मत्स्य पालन के समान 3 लाख रुपए तक अल्पकालिक ऋण 0% ब्याज दर पर उपलब्ध कराया जाना प्रस्तावित है और साथ ही कुक्कुट पालकों को रियायती दर पर विद्युत प्रदान करने का प्रावधान भी किया गया है। अगला प्रश्न है, राज्य योजना आयोग द्वारा तैयार किए गए SDG baseline and progress report 2022 Chhattisgarh का विमोचन किसने किया है? इसका सही उत्तर है option C doctor Prem Sai C Tekam ने किया है। सतत विकास लक्ष्य एसडीजी से संबंधित राज्य योजना आयोग द्वारा तैयार किए गए SDG baseline and progress report 2022 Chhattisgarh का विमोचन राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर प्रेम साय सी टेकाम द्वारा किया गया है। कार्यक्रम में SDG baseline and progress report 2022 Chhattisgarh विस्तृत प्रस्तुतिकरण दिया गया। जानकारी दी गई कि स्टेट इंडिकेटर फ्रेमवर्क में शामिल 40 इंडिकेटर्स अंतर्गत 2030 का लक्ष्य 2022 में ही हासिल कर लिया गया है और 84 इंडिकेटर्स का 2030 तक का लक्ष्य आगामी 2-3 वर्षों में हासिल किया जाना संभावित है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में आदिवासी जनजीवन पर आधारित पुस्तिका, पुरखती कागजात और सामाजिक ताना बाना का विमोचन कौन करेंगे? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्री भूपेश बघेल जी करेंगे। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल 6 अक्टूबर को कांकेर में आयोजित नगरीय निकाय एवं पंचायती राज महासम्मेलन में शामिल होंगे। वहां मुख्यमंत्री भूपेश बघेल इस समारोह में छत्तीसगढ में आदिवासी जनजीवन पर आधारित पुस्तिका, पुरखती कागजात और सामाजिक ताना बाना का विमोचन करेंगे। इस मौके पर बस्तर मुक्ति संग्राम नामक तैयार की जा रही डॉक्यूमेंट्री सीरीज का लोकार्पण और बस्तर क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण अधिकृत वेबसाइट का शुभारंभ भी होगा। बस्तर संभाग के देवगुड़ी एवं माता गुड़ियों के जीर्णोद्धार कार्य का देश में पहली बार पुरखती कागजात में लिपिबद्ध किया गया है। बस्तर का मुक्ति संग्राम नामक डॉक्यूमेंट्री सीरीज बस्तर के ऐतिहासिक गौरवपूर्ण इतिहास में 1774 से 1910 तक हुए विभिन्न प्रकार के आदिवासी विद्रोह की तत्कालीन परिस्थितियों से आज की आने वाली पीढ़ियों को अवगत कराने एवं अपने गौरवपूर्ण इतिहास के प्रति आत्मगौरव जागृत करने हेतु बस्तर का मुक्ति संग्राम नामक डॉक्यूमेंट्री सीरीज तैयार की जा रही है। इसका भी लोकार्पण मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा इस समारोह में किया गया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ राज्य में लागू की जा रही एम्पावर नीति किसके नियंत्रण पर आधारित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तंबाकू के नियंत्रण पर आधारित है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसी प्रश्न को दूसरे तरीके से कैसे पूछेगा, छत्तीसगढ राज्य में लागू एम्पावर नीति निम्न में से किससे संबंधित है, यह भी आपको पूछा जा सकता है, ठीक है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की एम्पावर नीतियों पर आधारित देश में तंबाकू नियंत्रण की दिशा में कार्य किया जा रहा है। धमतरी के इक्यानवे प्रतिशत यानी पंद्रह सौ छप्पन स्कूल और कोंडागांव के पचपन प्रतिशत यानी एक हजार इक्यानवे स्कूल तंबाकू मुक्त हो चुके हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में अब तक छह हजार एक सौ बहत्तर स्कूलों को तंबाकू मुक्त घोषित किया गया है। इसी तरह जशपुर को 26 जनवरी 2020 को तंबाकू मुक्त जिला घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, बस्तर क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण का गठन राज्य शासन द्वारा कब किया गया था? इसका सही उत्तर ऑप्शन है 27 फरवरी 2019 को किया गया था। बस्तर क्षेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरण का गठन राज्य शासन द्वारा 27 फरवरी 2019 को किया गया था। इसके अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष तथा सदस्य स्थानीय प्रतिनिधियों को बनाया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य बस्तर क्षेत्र में आदिवासियों की संस्कृति का परिरक्षण, संवर्धन एवं संरक्षण करना है। अगला प्रश्न है, स्वामी आत्मानंद की जयंती कब मनाई जाती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 6 अक्टूबर को मनाई जाती है। स्वामी आत्मानंद की जयंती 6 अक्टूबर को मनाई जाती है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने स्वामी आत्मानंद जयंती पर उन्हें नमन किया है। प्रदेश में ग्रामीण सहित दूरस्थ अंचलों में सात सौ तिरपन स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी एवं हिंदी माध्यम के स्कूल संचालित हो रहे हैं। इसी कड़ी में विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण उच्च शिक्षा देने के लिए स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम कॉलेज प्रारंभ किया जा रहा है और इस पहल को और आगे बढ़ाते हुए राज्य सरकार ने स्वामी आत्मानंद कोचिंग योजना शुरू की है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का पहला सस्पेंशन ब्रिज कहां बनाया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए Raipur में बनाया गया है। छत्तीसगढ़ के Raipur में प्रसिद्ध महादेव घाट पर खारून नदी के तट पर छत्तीसगढ़ का पहला सस्पेंशन ब्रिज बनाया गया है। लागत छह करोड़ रुपए है। इस झोले का लोकार्पण 3 मई 2018 को किया गया था। अगला प्रश्न है, राज्य शासन द्वारा लोक सेवा आयोग को आयोग की परीक्षाओं की आंसर शीट एवं दस्तावेजों के विनिष्टीकरण की अवधि को कितने साल किए जाने का प्रस्ताव भेजा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 2 साल किए जाने का प्रस्ताव भेजा है। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.